नमस्कार आप देख रहे हैं डीजी चूडे और मैं हूँ आपके साथ केर्टी सिंग आईए रुख करते ही खबर की ओर वसीम रिजवी को पूरे रीती रिवास से सनातन धर्म ग्रहन कराया है हिंदू धर्म ग्रहन करने के बाद वसीम रिजवी ने कहा कि वा सिर्फ हिंदुत्यों के लिए काम करेंगी वसीम रिजवी ने अभी हाली में अपनी वसियत जारी करते हुए कहा था कि वह चाहते हैं कि उनके शरीर का हिंदु रिती रिवासो के अनुसार अंतिम संसकार किया जाए, ना कि दफनाया जाए सोशल मेडिया पर पोस्ट किये गए एक वीडियो में रिजवी ने कहा है कि उनके शव उनके हिंदू मित्र डासना मंदिर के महंत नर्सिंग आनंद सरस्वती को सौंप दिया जाना चाहिए जो उनकी चिता को अगनी दे वसीम रिजवी ने हाली में कुरान के 26 आयतों को हटाने के लिए सुप्रिम कोर्ट में एक जनहीत याची का दायर की थी जिसे कोर्ट द्वारा खारिश कर दिया गया था इसके बाद वसीम रिजवी ने कहा था कि मुसल्मान मुझे मार देना चाहते हैं इसके साथ ही उन्हें ने कहा कि देश और देश के बाहर मेरी हत्या करने और गर्दन काटने की साजिश रची जा रही है मुझ पर इनाम रखी जा रहे हैं मेरा गुना इतना है कि मैंने 26 आयतों को सुप्रिम कोर्ट में चैलेंज किया था श्रीवाब गुप्ता की रिपोर्ट उनका बहुत बहुत स्वागत है यह बड़े स्वभागय की बात है आज यह एक एतिहासिक छण है जहां इतने पड़े लिखे और विद्वान मुसल्मान ने उस गंदगी को जिसे वो एक टेर्रिस्ट और्गनाइजेशन कहते हैं और मैं इसे कहता हूँ इसलाम इजे और्गनाइज गैंग ऑफ क्रिमनल्स उस गिरों से रिस्ता छोड़कर वो सनातन धर्म की और आए हैं अपने मूल धर्म की और आए हैं हम बहुत गौर्वानमित महसूस करते हैं उनका बहुत बहुत स्वागत है उनका नया नाम होगा ज क्या वज़ा मानते हैं क्यों उन्होंने अपने धर्म परिवर्तन कि उन्होंने उस गंद की को पहचान लिया ना इसलाम की गंद की इसलाम है किस तरह की गंद की मुहंबत है साउदी अरब के बास्ताओं को लिखने वाले है कि वह अध्यन करें कि 1400 साल में उनके लोगों ने किया क्या है किस तरह से वह अमान्वे रहे किस तरह से उन्होंने अमान्वेता पूरी दुनिया में फैलाई आज वह इसके लिए पस्चाताप करें अपने धर्म में वापस जो उनका मूल धर्म है उनके पूरवजो का धर्म है और जो हमारा मंदिर उनने तोड़ा था उस मंदिर में वापस हमारी 365 माताओं की मूर्तियां थी उन्हें रिस्टॉल करें दुबारे से अपने जो 1400 साल की गंदगी उनकी वजह से पूरी दुनिया में फैली 500 करोड लोग तैयार है अब वसीम रिजवी जी ने जो सहस दिखाया है आज करोड़ों लोग पाकिस्तान के अंदर आप देखेंगे तो लगबग 40% से ज्यादा मुसल्मान एथिस्ट हो चुके हैं इरान पूरा इसलाम को छोड़ने के लिए तैयार है इंडोनेसिया का आपने वसीम रिजवी जी ने भारत के मुसल्मानों को एक रास्ता दिखाया है बहुत सारे लोग तो हमारे संपर्क में हैं और वसीम भाई के संपर्क में तो लाखो लोग हैं ये सब लोग इसलाम को छोड़कर सनातन की तरफ आने वाले हैं और मैं माँ और मादेव का बड़ा उनका नया नाम जीतेंद्र नारायन सिंग त्यागी, मेरे पिता के तीसरे पुत्र के रूप में वो जाने जाएंगे, और गाउं का नाम है हमारा हिन्नोट, जिला बुलेंसेर हिन्नोट, वहां के निवासी के रूप में वो जाने जाएंगे, पैतरक हमारी हर चीज में उनकी इस्तेदारी होगी अगर कोई मुसलमान सनातन धर्म की तरफ जाता है तो मुसलमान मौलवी वो लोग उसे यह कहते हैं कि तुमने सनातन धर्म अपना लिए आप किस जाती में जाओगे तो हमने वसीम भाई को इस सुविदाजनक प्रसंद से बचाने के लिए एक पूर्ण पर करता हैं उनके कि उन्होंने हमें इसका अफसर दिया हुमारा पूरा त्यागी समाज हम पूरे सनातन धर्मी अपने भाई को वापस अपने परीवार में क्या कुछ कहेंगे सनातन धर्म में आने पर हमाए यतिन असिंगा नन गिरी जी ने जो नाम मुझको दिया और उस नाम से मुझे उर्जा मिली है आज मैं इस मंदिर में हूँ इस मंदिर की पवित रिस्थान से हमें उर्जा मिली है और वो इसलाम जो हमको सनातन धर्म को इसलिए सुना कि ये दुनिया का सबसे देखिए पुराना धर्म है सनातन धर्म और हिंदू समाज जो है हमारा हिंदुस्तान में और दुनिया में कहीं कहीं भी रहने वाला इंके साथ हमेशा जुम होता रहा है भेदभा होता रहा है और वो हमेशा मुस्लिम समाज के लोग करते रहे गरदने काटते रहे हमेशा आज बी हिंदुस्तान में हमारे घर जलाने की खाब देखे जा रहे हैं हिंदुस्तान को खंडित करने का खाब देखा जा रहा है आईस आईस जैसी संगठा ने हिंदों का कतल वाम करना चाहती है और फिर भी आज भी हिंदू बेफिकर है उसको अपने काम काज अपने घर वेवार से छुटी नहीं है तो उनको बताना है हम यहीं कहते कि तुम किसी से लड़ो लेकिन तुम को अपनी रक्षा के लिए तैयार रहना चाहिए तुम को अपने समयाद अपनी इज़त के लिए तैयार रहना चाहिए तुम को ये मालूम होना चाहिए कि तुमारे साथ में बड़ो सी कौन तुमारा घर जलाने के लिए कोशिश कर रहा है तुमको उसको तयार रहना चाहिए हम जागरुक करेंगे हिंदों को हम महराज और हमारी पूरी टीम सब जागरुक करेंगी हिंदों को और हम फसाद नहीं करना चाहते हैं लेकिन कोई हमें मारे तो ये भी बरदाश नहीं करना चाहते है आज ही का दिन आपने क्यों चुना छे दिसंबर देखे आज का दिन इसलिए अच्छा दिन है क्योंकि जो बाबर ने भगवान शीराम को अपमानिश करते हुए उनके जन्मिस्थान पर एक मस्जिद बनवाई थी आज का दिन वो दिन है कि जो हिंदुत ने अपना हलका सा बल पर योग करते हुए उस अवैत कब्जे को वहां से ढखेल दिया था इसलिए हिंदुत के लिए आज ये गर्व का दिन है और आज हमने सनातन धर्म सुईकार भी इसलिए किया है क्योंकि हमारी कहानी भी भगवान शीराम के राम मंदिर के संगर्श से चुरू हुई थी जब मुझको इसलाम से पहली बार निकाला गया था हर जुमे की नमास के बाद हमारे यती जी के सर काटने पर इनाम बढ़ाया जाता है पुतले जलाए जाते हैं ये कौन सा धर्म है तुम किसी को जिन्दा जला रहे हो पाकिस्तान में आपने देखा एक्षरी लंका वाले को जिन परिवार का मेरे साथ है वो मेरे साथ आएगा और कुबूल करेगा जो हमारे साथ नहीं है वो चाहे परिवार हो चाहे हमाँ दोस्त हो हम धार्मिक हिसाब से उनका त्याग कर देगा वसें जी सनादम धरम वो क्या संदेश देना चाहते हैं यागि जी राजनीती से जोड़ा जा रहा है आपके आज धरम परिवर्सन को क्योंकि तीन महीने बाद उत्तर परदेश में चुनाव है देखे जो लोग देखे ऐसा है कि जो इस वक्त मुसल्मानों की वोटों की राजनीत कर रहे हैं वो इस चीज़ को अपने हिसाब से देए ऐसे एक खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें डीडी टूड़े